हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में। मैं हूं अभिषेक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल iDeal YouTuber. बहुत बहुत स्वागत है आपका। स्टूडेंट, फाइनली bihar polytechnic PARA-MEDICAL, जिसमें पीई, पीपीई, पीएम और पीएमएम के जो Admit Card हैं वो आ चुके हैं। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको Admit Card download करने में प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो इस वीडियो में हम आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताएंगे कि कैसे Admit Card download करना है अपने फ़ोन या लैपटॉप से। उसके बाद एग्ज़ाम का क्या-क्या इंस्ट्रक्शन है जो आपको एग्ज़ाम से पहले और एग्ज़ाम सेंटर पर फॉलो करना है ताकि आप सबों को कोई प्रॉब्लम ना हो सके। जिन भी स्टूडेंट को Admit Card download करने में प्रॉब्लम आ रही है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेक्निकल सपोर्ट टीम का व्हाट्सएप डिटेल है, आप वहां पे कांटेक्ट करके Paid Counselling Support जो है वो ले सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो Admit Card download करने के लिए आपको सबसे पहले DCECE के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा, ठीक है। वेबसाइट यहाँ पे देख सकते हैं, बिहार बोर्ड का ऑफिशियल वेबसाइट है DCECE का। उसके बाद यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल दिया गया है, इस पर आपको क्लिक करना है नंबर वन वाले पे, ठीक है। थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है क्योंकि इंटरनेट जो है वो स्लो है, ठीक है, वेबसाइट स्लो है क्योंकि Admit Card अभी आया ही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, इसमें आपको PE, polytechnic engineering, PPE, paramedical, paramedical, ठीक है। उसके बाद इस सात चारों का जो Admit Card है एक ही से डाउनलोड होगा। सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा सा वेट करना है क्योंकि वेबसाइट जो है वो थोड़ा सा स्लो है, ठीक है। वीडियो को पूरा देखिएगा, कहीं कोई डाउट रहता है तो आप वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं या हमें Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। ईमेल आईडी और पासवर्ड से अभी Login कर सकते हैं आप, और रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से भी आप Login कर सकते हैं, ठीक है। तो रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ से मैं Login करता हूं। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है। ये आपको जब आपने फॉर्म फिलअप किया होगा तो उस पर रजिस्ट्रेशन नंबर होगा, जो आपका डेट ऑफ बर्थ है उसको इंटर कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए मैं अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और जो डेट ऑफ बर्थ है उसको इंटर कर लेता हूँ। मैं फिर आपको अगले नेक्स्ट स्टेप पर लेके चलूँगा। स्टूडेंट देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपना एप्लीकेशन नंबर और जो डेट ऑफ बर्थ है उसको इंटर कर लिया है। कैप्चा डालने के बाद आपको साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, ठीक है। साइन इन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर, जो भी कोर्स है पैरामेडिकल का कोर्स था। उसके बाद जिस भी स्टूडेंट को पार्ट ए और पार्ट बी फॉर्म डाउनलोड नहीं किया है तो यहाँ पे क्लिक करके आप पार्ट ए और पार्ट बी जो फॉर्म है उसको भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद Admit Card download करने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा, ठीक है। सिंपली मैं यहाँ पे क्लिक करके Admit Card जो होगा वो डाउनलोड कर लूंगा, ठीक है। देख सकते हैं मेरा Admit Card जो है वो ऑटोमेटिक डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। इसी तरीके से आपको Admit Card download करना है और उसको प्रिंट करके ले जाना है, ठीक है।
उसके बाद आपका एग्जाम सेंटर जो है वो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे plus two high school Nalanda में इनका एग्जाम सेंटर पड़ा है। सेंटर कोड है ग्यारह पंद्रह, ठीक है। रिपोर्टिंग टाइम जो है वो दस सात दो हज़ार बाईस को आठ ए एम में रिपोर्टिंग है, ठीक है। जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं पीई पीपीई का जो एग्जाम है वो नौ तारीख को है ग्यारह ए एम से एक पंद्रह पी एम तक। दस सात को है पैरामेडिकल, पैरामेडिकल सेकंड वाले का जो देख सकते हैं ग्यारह ए एम से एक पंद्रह तक एग्जाम होगा। उसके बाद सेकंड में दो पी एम से चार पंद्रह तक एग्जाम होगा, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन जो दिया गया है इसको आपको अच्छे से देखने की जरूरत है, ठीक है। आपको एग्जाम सेंटर पर आधे घंटे पहले पहुंचना है, ठीक है। आपको दस मिनट पहले आपको अपना स्थान जो है वो ग्रहण कर लेना है, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद आपको एग्जाम हॉल में, ठीक है, देख सकते हैं एग्जाम हॉल में आपको कैलकुलेटर वगैरह लेकर के नहीं जाना है। उसके बाद मास्क आपको पहनना है, जूता पहन के नहीं जाना है, हाफ शर्ट पहनना है, गर्ल्स के लिए कुर्ती पहन के जाना है। जो परीक्षार्थी जूता पहनकर आते हैं उनको अंदर जाने की अनुमति नहीं दी जाएगी। आपको जूता बाहर खोलना होगा, आपको ऐसे ही नंगे पांव जो है वो आपको अंदर जाने दिया जाएगा, ठीक है। जो आपको ओ एम आर सीट पर बुकलेट नंबर समान होना चाहिए, ठीक है। आपका जो प्रत्येक परीक्षार्थी वीक्षक निर्धारित अंग्रेजी हस्ताक्षर करना आवश्यक है, ठीक है। हिंदी तथा अंग्रेजी में आप वहां पर हस्ताक्षर करेंगे, ठीक है। उत्तर पुस्तिका का छप्पा नंबर और ओ एम आर सीट का जो बुकलेट नंबर है दोनों सेम होना चाहिए, ये लोग आप मेंटेन कर सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात और है कि जिस भी स्टूडेंट का Admit Card में कोई गलती है तो उनके पास अभी टाइम है तीस छः से लेकर के चार सात तक आपको आईएएस भवन जो है बीसीसी का बोर्ड ऑफिस है वहां पर जाकर के Admit Card में सुधार करवा सकते हैं। एक अंतिम मौका दिया गया है, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद आपको क्या-क्या एग्जाम सेंटर पर लेकर के जाना है, ठीक है, वो यहाँ पे मेंशन किया गया है, ठीक है। देख सकते हैं आपको एग्जाम सेंटर पर जो है मैं बता दे रहा हूँ, थोड़ा सा वेट कर लीजिए। यहाँ पे देख सकते हैं ओ एम आर सीट भरने के लिए आपको नीली बॉल पॉइंट पेन जो है कलम ले जाना है। पाँच सौ ग्राम पारदर्शी बोतल आप ले जा सकते हैं, पचास एम एल का हैंड सैनिटाइजर ले जा सकते हैं, मास्क आपको लेकर के जाना है। उसके बाद आपको दो फोटोज ले जाने हैं, ठीक है, दो फोटो आपको ले जाना है और वैलिड आईडी प्रूफ जो है वो आपको लेकर के जाना है। एटीएम कार्ड वगैरह जो है वो लेकर के नहीं जाना है। किन्हीं स्टूडेंट को कोई डाउट रहता है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट कर सकते हैं। आप मेरे TELEGRAM CHANNEL को और यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि यहाँ पे काउंसलिंग से रिलेटेड, एडमिशन से रिलेटेड हर एक अपडेट जो है वो सबसे पहले अपडेट होता है। बिहार का पहला यूट्यूब चैनल है जो आपको पूरे गाइडेंस के साथ जो है वो काउंसलिंग प्रोसेस समझाएगा, ठीक है स्टूडेंट। ये Admit Card प्रिंट करके आपको यहाँ पे अंग्रेजी में और हिंदी में हस्ताक्षर करने होंगे। उसके बाद कुछ कोविड का जो गाइडलाइंस है उसको भी हम समझ लेते हैं, ठीक है। जैसे कि मैंने बता दिया है, ठीक है, आपको personal hand sanitizer, water bottle, pen, blue black ले जाना है। डॉक्यूमेंट में Admit Card, आईडी कार्ड ले जाना है, ठीक है। उसके बाद आपको time slot entry of candidate दो घंटा पहले से एंट्री जो होगा वो स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। आपका जो वहाँ पर टेम्परेचर भी लिया जाएगा, अगर टेम्परेचर जो होता है, अगर कोविड का सिम्टम्स रहता है तो आपको आइसोलेट करके दूसरे रूम में एग्जाम के लिए बैठाया जा सकता है। Candidate need to follow directions given by the centre incharge at the entry point. जो भी आपको इंस्ट्रक्शन मिलता है एंट्री पॉइंट पर उसको फॉलो करना है, फॉलो नहीं करते हैं तो आपको एग्जाम से डिबार भी किया जा सकता है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। Admit Card को लेकर के किन्हीं स्टूडेंट को कोई प्रॉब्लम हो तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करें, या Admit Card download नहीं हो रहा है तो आप हमारे एक्सपर्ट टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप डिटेल है, अपने सारे डाउट को उनसे कह के सारे डाउट को क्लियर करवा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते।